इसमें हिमाचल सरकार दौरा शिक्षा विवाग में कलस्टर सिस्टम में जो लाया गया है उसमें क्या कुछ खास कमिया रही है और क्या कुछ इसमें सुदार है या पिर क्या कुछ इसमें ऐसा एड किया जा सकता है जिसकी बज़ा से की शिक्षा के खिशेतर में और भी कुछ ज्यादा सुजाव होंगे बाचीत के लिए सबक्त हमारे साथ मजूद है प्रात्मिक शिक्षिक संग जिला कांगड़ा के मास अचीब कुल्दीप पठानिया जी सर नमस्कार जी सर शिक्षा विवाग में प्रदेश सरकार द्वारा जो क्लस्टर सिस्टम बनाया जा रहा है उसमें आपकी क्या राय है सुनने में आ रहा है कि आपके संगटन में अंदर खाते में जो है वो कुछ नराजगी भी जाहिर की जा रही है सरप्रतम तो मैं आपके चैनल के माद्यम से जो आपने शिक्षक साथियों को और सरकार को भी इसकी कमिया और जो इसमें सुधार हुए हैं उनके वारे में अव्गत करवारा चाहूंगा तो सरप्रतम तो मैं चाहूंगा कि हमारे शिक्षक साथियों को एक भ्रह्म में डाड़ा जा रहा है कि यह आदेश हैं पहले तो पहली बात तो यह हैं कि यह और गाई-लाइंज हैं इसके संदर्व में हमारे प्रदेश तर्ग के जो मारा संगठन है प्रातवी शिक्षक रिजिस्टर जूडिन हैं और सबसे बड़ा से गठनी महारे प्रदेश में जो आव इस समय जो प्रावरे टीजर फ्रेडरेशन है उसका प्रदेश तर्का प्रतिनी निदी मंडल जो पहली तारीक को निदेशक प्रारंबिक शिरी अशिशकोली जी से मिला है उनके साथ में जो आवो दो दिसंबर का पिछले कल सुबा दस वजे का समय दिया था और दो घंटे तक उनके साथ 20 पर चर्चा हुई है तो उन्होंने भी कुछ जिरूरी सुधारों को लेकर जो हमारी बात को माना है और हमें उमीद है कि जो भी इसमें कमिया रही है वो जल्दी दूर होंगी और हमारा जो संगठन जो आओं अंदर खाते जो आओ नराजबी तो शिक्षकों में है क्योंकि पूर्व में जब 84 में हमारे बीव अलग लग हुए थे प्रारंबिक और उचे इसके सदर्व में हम सरकार का भी धन्यवाद करते करना चाहेंगे कि सरकार ने शिक्षा हमारे जितने भी ऑफीसर है शिक्षा मिवाद में हम सभी का लेकिन इसमें बहुत सी कमिया जो है वो भी है कुछ खुबियां भी है तो मैं पहले जो हो सर इसमें सबसे पहले अगर बात करें हम इस गशेतर में किये गए जो कलस्टर सिस्टम में इसके सुधार पर ही बात करें तो आपकी नजर में ऐसे क्या सुधार है जो सरकार की तरफ से किये गए है क्योंकि हमारे प्राथमिक स्कूलों में पहले जो आव इतने संसादम नही कमी रहती थी ग्राउंड आदी की स्मस्या रहती थी रूम्स भी हमारे पास अवेलेबल नहीं होते थे और इसके साथ मैं बात करूं तो करने के लिए सरकार ने जो कदम उठाया है उसके लिए तो मैं सरकार का धन्यवाद करना चाहूंगा और इसके साथ सरकार ने और भी कि एक जो हमारा तीन सो से पान सो मीटर के दाइरे में जो हमारे स्कूल है उनमें सरकार ने एक पक्ष रखा है कि एक अदेश किये हैं एक तरह से कि इनके बच्चों को जो हाओ एक साथ प्रेयर करवाई जाए और एक साथ ही अधिया जाए तो यह तो मैं सरकार को बतारा चाहूंगा यह पूरव के देश भी थे कि प्राथर समा जो आओ एक पंप्लेक्श में एक साथ होता था यह तो पूरव के देश इनको द्वारा से किया है लेकिन फिर भी हम सरकार के देशों को जो मानते हुए जो जिन पार्ष बहुत सी चीजिए जो है जिसमें कमिय रह गई गई है तो बहुत चीज़ें भी खुल कर सामरे आ रहे हैं जैसे जैसे दिन बीद रहे हैं हमारी शिक्षप साथियों में जो आफो पूछ कुछ चीजों को लेकर संशे जो आओ बना हुआ अप पूरे जिला कांगड़ा को इसमें जो है वो लेड कर रहे हैं और सीधी सीधी बात करें तो इस सरकार द्वारा जो गाइड लाइन जारी की गई है इसमें कौन सी कमिया रह गई है कि जो आपका संगठन जो है वो अंदर बाते कहीं ना कहीं इस परनाली का जो बिरोध भी कर रहा है सर इसमें कमिये तो बहुत हैं क्योंकि जो गाइड लाइन जारी हुए है अगर तो कल शिक्षा सचीव ने जो अश्वाशन दिया है वो अगर दूर कर देते हैं तो कोई ऐसी बात नहीं है हम उनका धन्यवाद भ पहनाएंगे लेकिन कमी भी बात करें तो सरप्रतम सबसे बड़ी कमी जो आ रही है जैसे हमारे 300-500 मेटर के स्कूलों को जो अंदर के दाइले के स्कूलों को कलब किया जा रहा है तो उसमें सबसे बड़ी कमी है कि जो हमारे एमडियम के बरकर होते हैं ग्रीब जनता जो की इनका रोजगार चला हुए कि यूगे तो परिवार किसी कारे से चले हुए जैसे विडियो लेडी जो उनका बच्चे छोटे-छोटे हैं तो एक स्कूल में खाना बनाने का 35-36 प्रेसरकार से ले रही हैं तो अगर हम स्कूलों को कलब करें तो जो मेरा स्कूल अपना है और दूसरे स्कूल में मान लो 40 बच्चे होंगे तो कुल मिलाके 85 बच्चे होंगे और बहां से दो कुप कहलपर को बाहर जाना पड़ेगा गर बैटना पड़ेगा तो यह तो सबसे बड़ी कमी मैं इसको मानता हूं सरकार की और से मारे सरकार से 40 रहेगी कि इन लोगों को करेंगे और से में जब हम उन बच्चों को द्वारा कठा करेंगे एंडियम के बोजन के लिए योजना के तहल जो आपने खाना मिल रहा है तो उन बच्चों का आने जाने का समय जो है वो सुबह भी बिर्वाद होगा और दुपहर को जब बच्चे जाएंगे जो आदा किलो मिटर जब बच्चे चलके जाएंगे च्छोटे बच्चे मे रहे निवे जाएगे और खाने में और बच्चों को बाप पीस लाने में कम से कम डेड़ गणना चाहिए तो यहां पर भी हमें जो कमी साफ साफ नजर आ रही है और इसके साथ बच्चों की पढ़ाई का समय जो आगो वो भी ब्रवाद होगा तो यह कमी है इसके साथ मैं एक और बात करूं तो बच्चों की स्रक्षा का जो आगो कोई भी ध्यान इसमें नहीं रखा गया है वो भी सबसे बड़ी कमी है क्योंकि जब 300 से 500 मेटर के स्कूलों को हम कलब कर द पड़ेगा जब हो सकता है नैशनल हाइवे के पास से बच्चों को नैशनल हाइवे के साइड साइड में 200 या 300 मीटर का सफरताय करना पड़े और क्रोसिंग हो तो बहां पर बच्चों की स्रक्षा की जिम्में बारी किस्की होगी और क्या हमारे पास इतने संसानन हैं कि हम संसे भी बट कार्ण है और इसके साथ कमई यूं की बात करूं तो पूर मैंने पहले भी बात रखी है कि हमारे सिक्षक साथ्यों का पहले भी शोषन होता रहा है क्योंकि 84 में जब हमकारे बिंगलग होए थे तो उस समएं जो हलाद प्रदेश में बन गए थी और अभी ये शोशन जो शुरू हो गया है चुट-पुट खबरें जो हमें मैं संदेश मिलने शुरू हो गए है कि फुलारी यह समस्य मैं उनको जागर नहीं करना चाहूंगा लेकिन यह समस्य दिन प्रति दिन आएंगी और हमारे अधिक अधिक पर थे कोई पर्यास कर है तो हम उसका स्योग करेंगे हमारे शिक्षक बदुर्ञ नीचाहिंगे कि ей संख्या सत्र्य वहां हो नीचाहांगे थे उस समय उनके साथ हमारे प्रारंबिक शिक्षा निदेशक आदलिये शिरी अशीश को लीवी जीवी बहां उस बैठक में उपस्ती थे तो हमें ग्रोसा है कि शिक्षा मंत्री जी से भी हम कल शांग को इसी सिलसले में मिले थे तो उनकी तरफ से भी हमें अश्वाशन दिया गया है लेकिन आने वाले समय में क्या जो चेंजिंग जो इन गाई लाइन्स में होती है उनका हमें इंजार रहे हैं सर क्या कुछ बाचीज आपकी अधिकारियों के साथ जो जिस तरह से आपने कहा कि आपकी बाचीज उसमें से कुछ सुजाव आपकी तरफ से भी दिये गए होंगे कुछ सरकार की तरफ से भी सुजाव दिये होंगे या अधिकारियों की तरफ से ऐसे कौन-कौन से सुजाव है जो कि अधिकारियों को या सरकार को दिए गए हैं जिसे कि इस सिक्षा के खिशटर में जो है थोड़ा सा और बहुत्र नजया हो सके खरकरियों कि अद्रू रश्चरा प्रहल पिंदेशक IP मालोगिन affiliated कि जहीरि अच्छे कि कि अगर किया जाए को फूर शिक्षा में बहुत ज्याद के चांस हैं और हमेरे हम चाहेंगे की स्कूलों को हमारे प्रशी को कलब किया जाए और एक जगह पर बच्चों को कठा कर दकी तर दिया जाए तो वह मैं हुआ एक सरकार की योजना और भी है कि मतलब सभी बच्चों को जो आवो क्या मुलते कि अब आप एक जड़ा कठा किया जाए अगर सरकार कठा करती है और हमारे स्कुलों को कलब करें ना कि हमें तो यह बहुत बड़ी जो कमी आने वाले दिनों में मेरे को नहीं लगता कि शिक्षा का स्तार जो हो इस गाई लाइन्स के रुसार जो ऊंचा उठेगा तो यह अगर ऐसी व्यवस्ता रही तो हमें लगता है कि आज प्रदेश ठार में नंबर पर है तो शायद कहीं 20 में नंब है अगर वो हो जाती है तो हम आगे प्रयास करेंगे कि शिक्षा सचिब से और शिक्षा निदेशक्त से मिलकर जो आगो इन चीजों पर सुधार लाने के लिए जो हम प्रयासरत रहेंगे और अपने शिक्षक साथियों से भी गुजारिश करेंगी कि क्वाल्टी आजूक्र किसी भी तरह से जो आगो उनका हन नहीं होना चाहिए अन्य था हम किसी भी स्थर पर जाने के लिए भी विवेश होगे